Hi friends, book summary present कर रहा हूँ। बुक का नाम है the 10x rule, Grant Cardone द्वारा लिखी गई है। ये मेरा सिक्स्थ पार्ट है वीडियो का। मैं पार्ट्स में वीडियो को इसलिए प्रेजेंट करता हूँ सो दैट वीडियो लंबा भी ना हो, मेरा कोई कंटेंट मिस भी ना हो। तो फ्रेंड, चैप्टर नंबर 19 से स्टार्ट करते हैं। Customer satisfaction is the wrong target. Author कहते हैं हमने कस्टमर बढ़ाने के ऊपर फोकस करना है, कस्टमर सर्विस के ऊपर हमने कम फोकस करना है। यहाँ पर वो क्लियर करते हैं इसका मतलब ये नहीं है कि कस्टमर सेटिस्फेक्शन इंपॉर्टेंट नहीं है, कस्टमर का हैप्पी होना, सेटिस्फाइड होना बेहद ज़रूरी है, बट हमने प्राइमरी फोकस जो है कस्टमर बढ़ाने के ऊपर करना है। जब हमारे पास कस्टमर होंगे तो बाद में हम सेटिस्फेक्शन के ऊपर भी वर्क कर सकते हैं। यहाँ पर वो इसकी एग्जांपल देते हैं वाइफ के थ्रू। लाइक अगर आपने वाइफ को खुश रखना है तो पहले आपके पास वाइफ होनी चाहिए। इस दुनिया में जितने भी पर्सनस हैं या कंपनीज़ हैं जो आज दिन तक फेल हुई हैं, वो इसलिए फेल नहीं हुई कि उनकी सर्विस जहाँ प्रोडक्ट में कोई कमी थी, बल्कि इसलिए फेल हुई हैं कि उनके पास जो हैं नंबर ऑफ़ कस्टमर्स जो थे वो कम थे, उनके कस्टमर्स ज़्यादा नहीं थे। तो इसीलिए हमने जो फोकस है वो कस्टमर बढ़ाने के ऊपर करना है अगर हमने कामयाब होना है। कोई कंपनी बहुत अच्छी है, उसका प्रोडक्ट बहुत अच्छा है, वो उसकी बहुत अच्छे से डिलीवरी कर रही है, उसके बावजूद भी जो है आपको कंप्लेंट्स आएंगी, कस्टमर फिर भी सारे कस्टमर को आप हमेशा हर टाइम पे खुश नहीं कर सकते हो। चैप्टर नंबर 20 है ओमनी प्रेजेंस, मतलब हर जगह अवेलेबल रहना। कैसा रहेगा आपका प्रोडक्ट, सर्विस, कंपनी, ब्रांड पूरी दुनिया में अवेलेबल हो, हर जगह हर टाइम अवेलेबल हो। इसकी एग्जांपल हैं कुछ companies, Coca Cola, McD, Google, Starbucks और भी बड़ी सारी कंपनीज़ हैं जिनका प्रोडक्ट हर टाइम पूरी दुनिया में अवेलेबल है। इसी तरीके से कुछ नाम हैं जो आज पूरे वर्ल्ड में अवेलेबल हैं, जिनको वर्ल्ड के लगभग सारे लोग जानते हैं। ये नाम है like Bill Gates, Warren Buffett हो गया, Michael Jackson, Michael Jordan, Mother Teresa, Muhammad Ali, ऐसे बड़े सारे नाम हैं। तो ऑथर हमें यहाँ पर कहते हैं कि हम कौन हैं, हम क्या प्रेजेंट करते हैं, लोग तब तक हमारी तरफ ध्यान नहीं देंगे जब तक वो हमें जानते नहीं होंगे। तो अगर हमने अपने सेक्टर में डोमिनेट करना है, 10x rule के साथ चलना है, अगर हमारे गोल्स बड़े हैं तो हमें भी ओमनी प्रेजेंट बनना पड़ेगा कि लोग हमें जाने, हमारा प्रोडक्ट, सर्विस, कंपनी हर जगह अवेलेबल होनी चाहिए। तो उसके लिए हमें करना क्या पड़ेगा, सबसे पहले है कि हम जो हमारी लोकेलिटी है, हमारी कम्युनिटी है, वहाँ के सारे लोग हमें जानते हों। डिफरेंट डिफरेंट कम्युनिटी में हमने अपने लिंक बढ़ाने हैं, अपने रिलेशन बढ़ाने हैं। चाहे वो हो सकता है हम लोकल न्यूज़पेपर में लिखे, वहाँ अपने लोकल प्लेयर के साथ हमारी मीटिंग हो, मतलब हमने अपनी जान पहचान को बढ़ाना है। ऑथर कहते हैं जब मैंने अपनी प्रेजेंस को बढ़ाना था हर जगह, तो मैंने 18 महीने के अंदर 200 वीडियो सेल्स के ऊपर रिकॉर्ड किया, 700 रेडियो इंटरव्यूज़ दिए, डेढ़ सौ मैंने आर्टिकल्स लिखे एटीन मंथ के अंदर। इससे मुझे धीरे धीरे बड़ा एक्सपोज मिलना शुरू हो गया। मैंने टू थाउजेंड पोस्ट लिखी फेसबुक, ट्विटर और लिंक्डइन के ऊपर। मैंने यूट्यूब और फ्लिकर को बड़े अच्छे लेवल पे यूज़ करना शुरू किया। तो इससे धीरे धीरे मेरा बिजनेस बढ़ने लगा। वो लोग भी मेरे साथ बिजनेस करने लग पड़े जिनको मेरे बारे में पता नहीं था। कहने का मतलब कि ऑथर ने अपनी प्रेजेंस को बढ़ाया। तो अगर हम भी अपनी कंपनी, आइडिया, प्रोडक्ट को ओमनी प्रेजेंट बनाना चाहते हैं तो हमें भी अपनी प्रेजेंस को बढ़ाना पड़ेगा। चैप्टर नंबर ट्वेंटी वन है एक्सक्यूजेज, बहाने। याद रखिए, जो लोग बहाने बनाते हैं उनकी ज़िंदगी में कभी कोई बदलाव नहीं आता है, उनके हालात में कभी भी कोई सुधार नहीं आता है। एक्सक्यूजेज जो हैं ये स्लेव्स और विक्टिम लोग जो हैं सबसे ज़्यादा बहाने बनाते हैं। एक पर्सन अगर कहता है मैं लेट हो गया, इसलिए लेट हो गया कि रास्ते में ट्रैफिक था, तो ये प्योर एक बहाना है, क्योंकि उसको चाहिए कि वो ट्रैफिक का टाइम भी बीच में ऐड करके घर से निकले। तो ये यहाँ पर मैं एक अपनी एक्सक्यूजेज़ की लिस्ट जो है हमें ऑथर के द्वारा दे दी जा रही है। जैसे पर्सन कहते हैं मेरे पास तो पैसा ही नहीं है, मेरे पास बच्चे हैं, मैं मैरिड हूँ, मैंने लाइफ में एक बैलेंस रखना है, मेरे पास काम ही बहुत ज़्यादा है, मेरे पास टाइम नहीं है, मैं I am not feeling well. कई तरह की लोग जो हैं बातें बहानों को लेके बनाते हैं। कस्टमर कॉल बैक ही नहीं करता, कस्टमर ने अपॉइंटमेंट कैंसिल कर दी, इकॉनमी सही नहीं चल रही है। तो फाइनली ऑथर हमें पूछते हैं कि आपका, आप कौन सा बहाना यूज़ करते हो। याद रखिए, हमारे हालात और ज़िंदगी में कभी कोई बदलाव नहीं आएगा अगर हम बहाने वाली बीमारी से पीड़ित हैं। फाइनली फ्रेंड्स, आपने बड़ा ही कीमती समय निकाला, मेरा वीडियो देखा। अगर आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, मेरे वीडियो को लाइक कर सकते हैं। मैं रेगुलर बेसिस पे आपको इस तरह के एजुकेशनल कंटेंट देता रहूँगा। Thanks for watching.